Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज एक ही वीडियो में हम दो अलग अलग दवाओं के बारे में डिटेल जानेंगे और उन दवाओं का नाम है gabapentin तथा pregabalin. हम जानेंगे इन दोनों ही दवाओं के क्या कार्य हैं, क्या क्या इनके साइड इफेक्ट होते हैं, साथ ही gabapentin तथा pregabalin इन दोनों में क्या अंतर है और इन दोनों में से कौन सी दवा बेहतरीन है। ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी इसके बारे में आपको मिल सके। साथ ही चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ वीडियो को लाइक और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। gabapentin तथा pregabalin ये दोनों ही दवाइयाँ एंटी एपिलेप्टिक क्लास की दवाइयाँ हैं, जिसे एंटी कन्वल्सेंट क्लास में भी रखा गया है। और ये दोनों ही दवाइयाँ सेंट्रल नर्वस सिस्टम के डिसऑर्डर तथा न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। जिन बीमारियों को ये दोनों दवाइयाँ ठीक करती है वे बीमारियाँ हैं एपिलेप्टिक सीजर, जिसे हिंदी में हम मिर्गी के दौरे कहते हैं, और स्पेशली क्लोनिक एपिलेप्टिक सीजर, जिस समय व्यक्ति को जो मसल से कॉन्ट्रैक्ट होकर रह जाते हैं और इसकी फ्रीक्वेंसी कम करने के लिए ये दवाइयाँ काम ली जाती है। इसके अलावा anxiety disorder, nervous pain, diabetic neuropathy, जिसमें जो मधुमेह के रोगी होते हैं उनके पाँव में दर्द होता है, नर्विक पेन में भी पाँव में ही दर्द होता है। इसके अलावा स्किन संबंधित बीमारियां जैसे दाद हो गया हो, ब्लिस्टर हो गए हो या हर्पीज जोस्टर हो, हर्पीज सिम्प्लेक्स हुआ हो जिसे चिकन पॉक्स कहते हैं, और उसमें वहाँ पे जलन और दर्द होती है, तो इस समय भी इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। कई बार ऑर्थोपेडिक जो डॉक्टर है, हड्डी के जोड़ के संबंधित जो बीमारी है जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस तथा ऑस्टियोआर्थराइटिस, इसमें इसका प्रयोग करते हैं। साइटिका नाम की बीमारी में इसका प्रयोग किया जाता है, जिसमें हमारे कूल्हे से लगाकर एडी तक दर्द रहता है। कोई पेशेंट है जिसको फाइब्रोमाइल्जिया नाम की बीमारी है, जिसमें मसल्स में पूरे शरीर में दर्द रहता है। इसके अलावा मसल्स में स्टिफनेस लगना, मसल्स में ट्विस्टिंग मतलब मरोड़ आ जाना, साथ ही कमजोरी से महसूस होना, मसल्स शिथिल लगना, ऐसी समस्या में इस दोनों दवाओं का प्रयोग लिया जाता है। ये इसके यूजेस थे। अब अगर इसके साइड इफेक्ट की बात करें, gabapentin तथा pregabalin इन दोनों दवाओं के साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, तो जो कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को माइल्ड सेडेशन, हल्की सी नींद आ सकती है, डिजीनेस लगना, व्यक्ति को खड़े रहने में समस्या रहेगी, ड्राई माउथ रहना, विजन रिलेटेड समस्या हो सकती है, धुंधला दिखाई दे सकता है, सिर दर्द होना, ये कुछ सामान्य सी समस्याएं होती है। इसके अलावा अगर सीवियर साइड इफेक्ट की तरफ बढ़े तो व्यक्ति को मेमोरी लॉस हो सकता है, कंसंट्रेशन में प्रॉब्लम रह सकती है, अग्रेसिवनेस, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ सकता है, ब्लीडिंग हो सकती है, साथ ही सी एन एस डिप्रेशन भी हो सकता है। अब वीडियो में आगे हम जान लेते हैं gabapentin तथा pregabalin इन दोनों में क्या अंतर है, इनका कंपैरिजन क्या रहता है। तो दोस्तों pregabalin gabapentin के मुकाबले तीन गुना फास्ट एब्जॉर्ब होता है, इसी कारण से ये फास्ट एक्टिंग है।
pregabalin gabapentin के मुकाबले हाई पोटेंसी रखता है, इसीलिए इसकी जो इफेक्टिवनेस है gabapentin के मुकाबले ज़्यादा होती है। साथ ही इफेक्टिवनेस ज़्यादा होने के कारण pregabalin gabapentin के मुकाबले कम डोज में दिया जाता है। मतलब जब gabapentin दी जाएगी तो 300 मिलीग्राम से लगाकर 600 मिलीग्राम टेबलेट दिन में तीन बार तक दी जाती है, लेकिन pregabalin की दी जाती है तो 75 मिलीग्राम से 150 मिलीग्राम दिन में दो बार ही दी जाती है। हालांकि इन दोनों ही दवाओं के जो साइड इफेक्ट है ऑलमोस्ट सिमिलर है, जिसके बारे में हमने अभी जाना था, लेकिन हाई डोज होने के कारण gabapentin के जो डोज डिपेंडेंट साइड इफेक्ट है वो ज़्यादा हो जाते हैं। इस कारण से हम ये कह सकते हैं कि pregabalin के जो साइड इफेक्ट है gabapentin के मुकाबले कम होते हैं। जैसा कि हमने जाना था कि pregabalin के मुकाबले gabapentin की जो डोज है वो हाई दी जाती, इसी कारण से gabapentin देने पर व्यक्ति को डोज डिपेंडेंसी होने की रिस्क भी रहती है। मतलब जब हाई डोज लंबे समय तक देते हैं तो उसको जब छोड़ना होता है तो उस समय उसे छोड़ने में काफ़ी समस्या आती है। फाइनली अगर बात की जाए gabapentin तथा pregabalin, इन दोनों में से बेहतरीन कौन सा है, तो समराइज करते हुए अगर हम जानें तो pregabalin gabapentin से तीन गुना जल्दी एब्जॉर्ब होता है, साथ ही कम डोज में दिया जाता है, साइड इफेक्ट इसके कम है और जो इसकी डोज डिपेंडेंसी है वो भी कम है। इस कारण से हम यह कह सकते हैं कि pregabalin विजेता रहा, मतलब pregabalin gabapentin से बेहतरीन दवा है। उम्मीद करता हूं आपको डाउट्स क्लियर हुए होंगे। इसी के साथ वीडियो खत्म करता हूं, मिलते किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।